हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल पे। दोस्तों जैसा कि आपको पता होगा CNCI के एडमिट कार्ड रिलीज हो चुके हैं और जो एग्ज़ाम डेट है वो भी रिलीज हो चुकी है। जिन्होंने एडमिट कार्ड निकाल लिया है उनको तो पता चल गया है और जिन्होंने एडमिट कार्ड नहीं निकाला है उनको मैं अभी बता दूंगा किस प्रकार से आप एडमिट कार्ड अपना निकाल सकते हैं। सेंटर वगैरह आप उसके अंदर देख सकते हैं। बाकी आपको टाइमिंग जो है वो आपको मैं अभी बता दूंगा और जो एग्ज़ाम डेट है वो भी मैं आपको बता दूंगा। साथ में जो सिलेबस है, कुछ बच्चों का कहना है कि सर सिलेबस बता दो हमें कि CNCI की एग्ज़ाम में सिलेबस क्या आता है, तो सिलेबस भी आपको अभी बताया जाएगा किस प्रकार से आपका सिलेक्शन हो सकता है, आपको क्या पढ़ना है कि आपका सिलेक्शन यहाँ पे हो जाए। आपको कंटिन्यूस तैयारी तो करनी ही है, साथ में मैं जो आपको अभी सिलेबस बताने वाला हूँ वो सिलेबस आपको पढ़ना ही पढ़ना है, तभी जाके आपका सिलेक्शन यहाँ पे हो पाएगा। देखिए यहाँ पे जो भी आपके मन में जो सवाल उठ रहे हैं उन सभी सवालों के जवाब यहाँ पे दिए हुए हैं। देख सकते हो आप अपनी स्क्रीन के ऊपर फ्रिक्वेंटली आस्क्ड क्वेश्चंस, जो भी आपके मन में सवाल है उनके जवाब यहाँ पे दिए हुए हैं। आगे देखिए CNCI जो रिक्रूटमेंट एग्जाम जो एडवर्टाइजमेंट है उसके नंबर यहाँ पे दिए हुए हैं। साथ में इंपॉर्टेंट एक जो नोटिस है वो देख लीजिए क्या है। All candidate are requested to read COVID nineteen related guidelines and advisory available on GOI government of India website. जो भी कैंडिडेट CNCI का फॉर्म भर चुके हैं और जो एग्ज़ाम देने वाले हैं वो सभी ध्यान दें, कोविड नाइन्टीन से रिलेटेड जो भी न्यू गाइडलाइन एडवाइजरी आई है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की तरफ से, उनको आप अच्छे से फॉलो अप करें। फॉलो करेंगे तो ही आपको वहाँ पे एंटर किया जाएगा। जैसे मास्क लगाना है, सैनिटाइज आपको साथ में लेके जाना है और भी जो भी गाइडलाइन वगैरह है, सोशल डिस्टेंसिंग वगैरह आपको जो है मेंटेन करनी है, ये सब कुछ आपको वहाँ पे फॉलो करना होगा। ओके, बाकी और जो भी गाइडलाइन वगैरह है वो आप देख लीजिएगा GOI की जो भी न्यू गाइडलाइन है उसके अकॉर्डिंग। दोस्तों आपको सिलेबस नहीं मिलेगा कहीं भी और सिलेबस मैं आपको अभी बता रहा हूँ, तो ये सिलेबस आप अपने दोस्तों को भी शेयर ज़रूर करें, जो भी CNCI का फॉर्म भर चुके हैं उन्हें आप ज़रूर बताएं। नेक्स्ट देखिए यहाँ पे आप ये तो आप पढ़ लेना पूरा क्या है क्या नहीं है, जो आपके मन में सवाल है उनके जवाब मैं आपको बता देता हूँ कि क्या है सवाल और क्या होंगे आपके जवाब। ओके, यहाँ पे एक साइट दी हुई है C N C I exam dot com, यहाँ से आप अपना एडमिट कार्ड वगैरह है वो आप डाउनलोड कर सकते हैं। यहाँ से आपको आंसर की भी मिलेगी जब एग्ज़ाम हो जाएगी उसके बाद आपको रिजल्ट भी इसी वेबसाइट से मिलेगा। तो चलिए पहला आपका जो सवाल है वो क्या है कि एग्ज़ाम कब होगा। एग्ज़ाम कब होगा तो वो एग्ज़ाम होगा आपका 4 जुलाई 2021 संडे को, रविवार के दिन 4 जुलाई 2021 को आपका एग्ज़ाम होगा। बात करें टाइमिंग की, अब आपको टाइमिंग भी आप पूछ रहे हैं कि भाई एग्ज़ाम का टाइमिंग क्या रहेगा, कब से कब तक चलेगा, तो आपका 2 घंटे का पेपर होगा और टोटल 100 क्वेश्चंस आपको पूछे जाएंगे। 11 बजे से 1 बजे तक आपका पेपर का टाइम रहेगा। नेक्स्ट है कि किस प्रकार से आपका एग्ज़ाम होगा। कुछ बच्चे कहते हैं कि CBT होगा या ऑफलाइन होगा, यानी कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट होगा या फिर ऑफलाइन पेपर होगा। तो यहाँ पे जो बता रखा है, जो आपका क्वेश्चन है उसका जो जवाब है वो ये है, the test will be conducted in paper pen mode, यानी कि ऑफलाइन पेपर आपका होगा। ओके, नेक्स्ट देखिए कौन कौन सा सिलेबस आपको पूछा जाएगा, ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। जो CNCI का फॉर्म भर चुके हैं वो ध्यान दें, आपको इसी सिलेबस के अकॉर्डिंग अपनी तैयारी करनी है। दोस्तों जो सिलेबस है आपका CNCI का वो क्या रहेगा, वो रहेगा जनरल नर्सिंग के 50 क्वेश्चंस, जैसे M S N, O B G, paediatric, psychiatric, F one, जो भी ऑल सब्जेक्ट हैं उनके कितने क्वेश्चन होंगे, 50 क्वेश्चन होंगे। ओके, और जो ऑन्कोलॉजी थ्योरी है उसके होंगे 25 क्वेश्चन, और जो ऑन्कोलॉजी प्रैक्टिकल है उसके होंगे 25 क्वेश्चन। इस प्रकार से आपके टोटल 100 क्वेश्चंस होंगे। साथ में आपको बता दें नेगेटिव मार्किंग भी यहाँ पे रखी गई है। अब कितनी है नेगेटिव मार्किंग वो मैं आपको अभी बता देता हूँ। बाकी आप जैसे पेपर को ओपन करो तो पेपर के ऊपर आप एक बार और पढ़ लेना नेगेटिव मार्किंग कितनी है कितनी नहीं है। ओके, नेक्स्ट देखिए, are there negative marks for a wrong answer, यानी आपका सवाल अगला यही है कि क्या नेगेटिव मार्किंग भी यहाँ पे रखी गई है। तो यहाँ पे उन्होंने जवाब दिया है जी हाँ बिल्कुल, यहाँ पे नेगेटिव मार्किंग रखी गई है। Each wrong answer two marks would be deducted, यानी कि अगर आप एक गलत आंसर करते हैं तो उसके दो नंबर आपके काटे जाएंगे। मान लीजिए ये अपने दो क्वेश्चन किए हैं, दो में से एक सही है और एक आपने गलत कर दिया है, तो जो एक क्वेश्चन था जिसका चार नंबर, मान लीजिए चार नंबर दिया गया था उसमें उसमें से दो नंबर आपके कट जाएंगे और दो नंबर आपको मिलेंगे। इस प्रकार से यहाँ पे नेगेटिव मार्किंग रखी गई है। बाकी आप पेपर के ऊपर और पढ़ लेना अच्छे से, एक बटे चार है या फिर एक बटे दो है, तो ये आपको वहाँ पे ज़रूर पढ़ लेना है। आगे देखिए, for blank response there will not be any negative marking. अगर आप खाली छोड़ देते हैं, जो क्वेश्चन आपको नहीं आता है तो आप उसे खाली छोड़ दीजिए, उसका नेगेटिव मार्किंग नहीं होगा। ओके, नेक्स्ट आपका क्वेश्चन है कि जो मीडियम है क्वेश्चन पेपर का, यानी क्वेश्चन पेपर जो है वो किस लैंग्वेज में आएगा। तो यहाँ पे उन्होंने जवाब दिया है कि आपका जो एग्ज़ाम पेपर आएगा वो सिर्फ और सिर्फ इंग्लिश के अंदर होगा, सिर्फ इंग्लिश के अंदर ही होगा। यहाँ पे साफ साफ लिखा हुआ है इंग्लिश ओनली, चाहे आप जीएनएम के कैंडिडेट हो चाहे फिर बीएससी नर्सिंग के कैंडिडेट हो, पेपर सिर्फ इंग्लिश में ही होगा। यहाँ पे हिंदी का कोई भी वर्ड आपको वहाँ पे नहीं मिलेगा। नेक्स्ट है, I withdraw my application form I get refund to fees. यानी कुछ बच्चों के ये भी सवाल होते हैं कि मैं एग्ज़ाम नहीं देना चाहता और क्या मेरी फ़ीस मेरे को मिल सकती है। तो यहाँ पे उन्होंने जवाब दिया है नहीं, बिल्कुल नहीं मिलेगी आपको। अगर आपने फॉर्म भर दिया है यहाँ पे तो आपकी एप्लीकेशन फ़ीस बिल्कुल भी रिफंड नहीं की जाएगी। नेक्स्ट आपका जो सवाल है वो ये है, I made an error in filling the details in the form, how do I correct it. मैंने फॉर्म भरते टाइम कुछ गलती कर दी है तो मैं किस प्रकार से सही कर सकता हूँ। तो यहाँ पे उनका जवाब है no, information can be changed now. अब आप कोई भी इंफॉर्मेशन चेंज नहीं कर सकते हैं, जो आपने भर दिया है वहीं रहेगा। Okay, next exam conduction related जो भी आपके सवाल जो मन में उठ रहे हैं वो कौन कौन से हैं देख लीजिए।
पहला सवाल आपका ये होगा कि how do I get my admit card, मैं किस प्रकार से अपना एडमिट कार्ड निकाल सकता हूँ। तो आपको यहाँ पे एक CNCI की वेबसाइट दी हुई है जो मैंने आपको पहले भी बता दी है, C N C I exam dot com. यहाँ पर आपको एडमिट कार्ड आपका मिल जाएगा। एडमिट कार्ड के अंदर आप केयरफुली सभी चीज़ों को अच्छे से देखें, ये है कि नहीं है। रोल नंबर आपके उसके अंदर होने चाहिए, नेम आपका होना चाहिए, एग्जामिनेशन सिटी या सेंटर का नाम उसके अंदर होना चाहिए, date and time of the exam होनी चाहिए, कैटेगरी वगैरह और जो भी अदर जो भी इंस्ट्रक्शन वगैरह है वो सब कुछ उस आपके एडमिट कार्ड के अंदर है कि नहीं है, ये सब कुछ आप अच्छे से जान लेना। नहीं है तो आप संपर्क कर सकते हैं, मैं अभी आपको बता देता हूँ। देखिए आगे, if I do not get admit card का हुम I would contact, यानी कि अगर मैं अपना एडमिट कार्ड नहीं निकाल पा रहा हूँ या फिर कोई दिक्कत है एडमिट कार्ड निकालने में तो मैं किससे संपर्क करूँ। तो यहाँ पे आपको एक मेल दी हुई है, C N C exam helpline at the rate Gmail dot com. इस मेल पे आप संपर्क कर सकते हो, यानी कि आप उन्हें बता सकते हो कि इस प्रकार की प्रॉब्लम है, या फिर आपको हेल्प डेस्क नंबर है, यहाँ पे जो दो मोबाइल नंबर दिए हुए हैं इन मोबाइल नंबर पे आप कॉन्टैक्ट करके बात कर सकते हो। तो ये आपको बहुत ही अच्छी सुविधा दी है CNCI ने कि भाई इस प्रकार से आपका अगर एडमिट कार्ड वगैरह कोई भी इश्यू हो तो आप इन पे संपर्क कर सकते हो। ये जो मेल दी हुई है इन पे संपर्क आप कर सकते हो। नेक्स्ट है, whom can I contact in case my admit card has some issues and I am not able to download my admit card. अब देखिए, जिनका एडमिट कार्ड नहीं निकल रहा है वो तो यहाँ पे संपर्क करेंगे, साथ में कुछ बच्चों के ये भी सवाल होते हैं कि मेरा एडमिट कार्ड तो ओपन हो रहा है लेकिन वो क्या नहीं हो रहा है, डाउनलोड नहीं हो रहा है, तो अब मैं क्या करूं। तो आपको क्या करना है, वहीं आपको अपनी प्रॉब्लम बतानी है। जो मेल आपको दी गई है C N C I exam helpline at the rate Gmail dot com, इसके ऊपर आप अपनी प्रॉब्लम बता सकते हैं कि मेरा एडमिट कार्ड डाउनलोड नहीं हो रहा है। और जो आपको नंबर दिए हुए हैं सेम वही नंबर है, इन नंबर पे भी आप कांटेक्ट कर सकते हैं। मतलब एडमिट कार्ड से रिलेटेड कोई भी इश्यू हो तो आप इन नंबर पे और इस मेल पे आप कांटेक्ट कर सकते हैं। Next, where I can sorry where can I get the details of exam centre. अब आपके कुछ सवाल ये भी होंगे कि मैं अपने एग्ज़ाम सेंटर के बारे में कहाँ से प्राप्त कर सकता हूँ जानकारी, तो आपको वो जानकारी सिर्फ और सिर्फ आपके एडमिट कार्ड के अंदर ही मिलेगी। Please check your admit card for the same. आपको सिर्फ और सिर्फ एडमिट कार्ड के अंदर ही कंप्लीट इन्फॉर्मेशन मिलेगी, तो आपको एडमिट कार्ड चेक करना है। नेक्स्ट है, can I change my exam centre after receiving admit card. क्या मैं एडमिट कार्ड रिसीव करने के बाद क्या अपना एग्जाम सेंटर चेंज कर सकता हूँ? तो इनका जवाब है नो, बिल्कुल नहीं। आप एग्ज़ाम सेंटर बिल्कुल भी चेंज नहीं कर सकते। और वैसे तो आप सभी को पता है कि आप एक बार एग्ज़ाम सेंटर जो भी आता है वहीं पर आपको एग्ज़ाम देके आना होता है।
ओके, कोई भी इश्यू हो बाकी आप उस नंबर पे या आप डिटेल ज़्यादा जानकारी के लिए आप मेल पे भी पूछ सकते हैं कि इस प्रकार का कोई इश्यू है। नेक्स्ट है what is the reporting time, तो रिपोर्टिंग टाइम भी आपको सिर्फ और सिर्फ एडमिट कार्ड के अंदर ही मिलेगा। और जो लेटेस्ट टाइम है एंट्री ऑफ एग्जाम सेंटर की, तो वो 20 मिनट पहले ही आपको जो रिपोर्टिंग टाइम आपको बताया गया, यानी कि आपको जो एग्जाम टाइम बताया गया कि 11 बजे से 1 बजे तक होगा, तो आपको क्या करना है, साढ़े दस बजे दस बजे तक आपको पहुंच जाना है एग्जाम सेंटर के ऊपर। एग्जाम 4 जुलाई 2021 को होना ही है। नेक्स्ट है can I leave the test hall if I complete the test before time. कुछ बच्चों के सवाल ये भी होते हैं कि क्या मैं एग्ज़ाम जो हॉल है, जो टेस्ट हॉल है, उसको क्या मैं छोड़ सकता हूँ, मेरा अगर पेपर जल्दी हो जाता है। कुछ बच्चे होते हैं जो जल्दी पेपर कर लेते हैं और वो चाहते हैं कि क्या मैं उस एग्ज़ाम हॉल को छोड़ के अपने घर वापस जा सकता हूँ, तो इनका जवाब है नो, बिल्कुल भी आप नहीं छोड़ सकते जब तक आपको इनविजिलेटर नहीं कह देता। वहाँ पे जो आपके एग्जामिनर होते हैं वो जब तक आपको नहीं कह देते हैं कि आपको अब जाना है, तब तक आपको एग्ज़ाम हॉल को नहीं छोड़ना है। अब आगे देखिए, जो महत्वपूर्ण चीज़ है, जो इम्पोर्टेंट है, वो ये है कि आपको वहाँ पे क्या-क्या लेके जाना है, क्या-क्या आप टेस्ट हॉल के अंदर लेके जा सकते हो। आप क्या ले जा सकते हो, एक तो पेन, चाहे ब्लैक हो या फिर ब्लू, एक पेन आप अंदर ले जा सकते हो, एक की जगह दो भी ले जा सकते हो, लेकिन ब्लैक या ब्लू कोई सा भी आप ले जा सकते हो। Next personal transparent water bottle, 500 ml की आप एक ट्रांसपेरेंट, बिल्कुल पारदर्शी होनी चाहिए वो पानी की बोतल आप अपने साथ में ले जा सकते हो पीने के लिए। नेक्स्ट है पर्सनल हैंड सैनिटाइजर, 50 ml की बोतल जो हैंड, हैंड, हैंड सैनिटाइजर की आती है वो आप साथ में ले जा सकते हो। Valid ID card, ID card भी आपको साथ में लेके जाना है, चाहे आधार कार्ड हो, चाहे फिर आपका जो है वोटर आईडी कार्ड हो, कुछ भी हो, लेकिन आप एक वैलिड आईडी कार्ड साथ में लेकर जाए। साथ में फेस मास्क आपको लगाना ही लगाना है, यानी कोविड नाइन्टीन की जो भी गाइडलाइन है वो तो आपको फॉलो करनी ही करनी है। नेक्स्ट है should I carry some blank sheet for exam centre for doing rough work, यानी कि आपको एग्जाम सेंटर के अंदर कोई भी अगर मान लीजिए पेपर के अंदर आपको कुछ ब्लैंक एरिया मिलता है, यानी खाली एरिया मिल जाता है, इस प्रकार से आपको, जैसे मान लीजिए ये खाली एरिया है, तो क्या मैं वहाँ पे रफ कार्य कर सकता हूँ? तो इनका जवाब है बिल्कुल नहीं, आपको रफ कार्य करने की ज़रूरत ही नहीं है, क्योंकि रफ कार्य किए जाते हैं मैथ्स के एग्ज़ाम के अंदर। आप दे रहे हो कहाँ, किसकी, आप दे रहे हो Staff Nurse की एग्ज़ाम, तो आपको यहाँ पे रफ कार्य करने की तो वैसे ज़रूरत ही नहीं है। और फिर भी अगर आपको ज़रूरत पड़े तो आप अपने दिमाग से कीजिए, रफ कार्य आपको बिल्कुल भी नहीं करना है। बाकी आपको इन्विजिलेटर जो होंगे वहाँ पे वो आपको और इंस्ट्रक्शंस बता देंगे। नेक्स्ट है शुड आई कैरी, तो ये तो सीधी सी बात है, इन्होंने कुछ बच्चे होते हैं वो जो पूछ लेते हैं कि भाई कैलकुलेटर हम ले जा सकते हैं कि, तो इनका जवाब होता है नहीं, बिल्कुल नहीं ले जा सकते। और आपको बता दें आगे हैं केयरफुल, जो ओ एम आर सीट आपको दी जाती है उसको आप केयरफुल फील करें, क्योंकि बहुत सारे बच्चे ऐसे होते हैं जो आंसर सही होते हैं उनके और वो गलत करके आ जाते हैं। कैसे करते हैं वो गलत आंसर मैं आपको बता देता हूँ।
मान लीजिए आप बारह क्वेश्चन तक आपको बिल्कुल सही आ रहा था और आपने कर दिया, अब तेरहवां क्वेश्चन आपको नहीं आ रहा है, आप छोड़ रहे हैं, लेकिन आप चौदह क्वेश्चन पढ़ रहे हैं और आपको वो आ रहा है। तो अब क्या करते हैं, आप भूल जाते हैं कि चौदहवें क्वेश्चन में बी भरना है कि सी भरना है, जो बिल्कुल आपको सही आ रहा है, लेकिन आप क्या कर देते हैं तेरहवें में भर देते हैं। तो वो क्या है, फिर वो सीरीज चेंज हो जाती है आपकी और वो कंप्लीट ओएमआर शीट आपकी गलत फील हो जाती है। तो आपको अच्छे से ओएमआर शीट भरनी है और अच्छे से आपको क्वेश्चन पेपर को अटेंड करना है। नेक्स्ट है, पेपर जो है वो सिर्फ इंग्लिश में ही होगा। नेक्स्ट है, I have surrender the admit card to the invigilator, यानी एग्जाम सेंटर पे क्या एडमिट कार्ड हमें जमा करवाने हैं वहीं पे, तो इनका जवाब है नहीं, आपको साथ में लेके जाने हैं, वहाँ पे आपको एडमिट कार्ड नहीं देने हैं। Next, can I take to question paper booklet with me after the exam, क्या मैं क्वेश्चन बुकलेट को अपने साथ में ले जा सकता हूँ एग्जाम के बाद में, तो इनका जवाब है नहीं, आपको पेपर नहीं दिया जाएगा। आंसर शीट आपको बता दी जाएगी लेकिन आपको पेपर बिल्कुल भी नहीं दिया जाएगा। नेक्स्ट है, am I required to carry a photograph of, यानी आपका नेक्स्ट सवाल ये है कि क्या मेरे को फोटोग्राफ वहाँ पे लेके जाने की ज़रूरत पड़ेगी, तो इनका जवाब है नहीं, बिल्कुल भी आपको फ़ोटो लेके जाने की वहाँ पे ज़रूरत नहीं है। नेक्स्ट है, can I take to OMR answer sheet with me after the conclusion of the exam. कुछ बच्चे बोलते हैं कि सर क्या हम अपनी एग्ज़ाम का जो कंक्लूजन है वो क्या आंसर शीट से पता कर सकते हैं, हमारी ओएमआर शीट क्या हम ले सकते हैं, तो इनका जवाब है no. You are required to hand over your OMR sheet to the invigilator after the conclusion of exam before leaving. जब आप एग्ज़ाम हॉल को छोड़ रहे हैं उससे पहले आपको क्या करना है, अपनी ओ एम आर शीट और पेपर दोनों इन्विजिलेटर को जमा करवा देने हैं, तभी आपका जो है O M R sheet check होगी और आगे की आपको इन्फॉर्मेशन मिलेगी। नेक्स्ट यहाँ पे है अपॉर्चुनिटीज़ वगैरह, बहुत सारे यहाँ पे पॉइंट्स दिए हुए हैं, तो आप ये पढ़ लेना, मैं आपको बता देता हूँ छोटी छोटी चीज़ें। देखिए, after the conduct the test, जैसे आपका एग्जाम कंडक्ट हो जाएगा उसके बाद ओ एम आर जो होगी आपकी वो स्कैन होगी। आगे candidate will be made available on the CNCI website, और जो आपकी O M R sheet answer sheet है वो आपको सी एन सी आई की वेबसाइट में मिल जाएगी। The exact date to display scanned image of O M R answer sheet will be communicated after the examination on CNCI website. अब कुछ बच्चे बोलेंगे कि कब आएगी हमारी आंसर शीट, तो इन्होंने साफ साफ बोल दिया कि एग्ज़ाम होने के बाद आपको जो डेट वगैरह है या जो आंसर की की जो भी इन्फॉर्मेशन होगी वो सिर्फ और सिर्फ सी एन सी आई की वेबसाइट से आप ले सकते हैं। Candidate will be able to view their respective OMR sheet, applying for it and paying to nominal fees. यानी जो बच्चे चाहते हैं कि मेरे को अपनी ओ एम आर शीट देखनी है, O M R answer sheet देखनी है, तो उनके लिए कुछ नॉमिनल फीस रखी गई है, यानी आपके पैसे लिए जाएंगे उसके बाद ही आपको ओ एम आर शीट दिखाई जाएगी। ओके, बाकी यहाँ पे जो भी आपको दे रखे हैं वो आप पढ़ लेना, और भी बहुत सारी चीज़ें यहाँ पे दे रखी है, मैं आपको और बता देता हूँ, कोई भी ज़्यादा बड़ा कोई इश्यू है नहीं इसके अंदर। बाकी आप ये पढ़ लेना, पीडीएफ आपको हमारे टेलीग्राम ग्रुप के अंदर मिल ही जाएगी, और जो भी आपको प्रॉब्लम हो किसी भी प्रकार की तो आप इन्हीं नंबर से कांटेक्ट कर सकते हैं, ये जो आपको मेल दी गई है इन पे आप संपर्क कर सकते हैं।
बाकी जो रिजल्ट की इन्फॉर्मेशन, आंसर की इन्फॉर्मेशन जो भी होगी और जो आपका एडमिट कार्ड होगा वो इस वेबसाइट से आप डाउनलोड कर सकते हैं। हमें जो जाना था वो था जाना सबसे इम्पॉर्टेंट कि क्या क्या अपने को पढ़ना चाहिए। तो मैं आपको बता दूं, ऑन्कोलॉजी थ्योरी के 25 क्वेश्चंस होंगे और प्रैक्टिकल के 25 क्वेश्चंस होंगे। तो इनके 2 से 3 वीडियोस आपको जो इंपॉर्टेंट एमसीक्यूज होंगे या फिर गोल्डन पॉइंट्स के हिसाब से आपको बना के बता दिए जाएंगे, यही आपका सिलेक्शन करवाएंगे। ये तो ऑलमोस्ट सभी को आते हैं, लेकिन ये आपका सिलेक्शन करवाएंगे। ऑन्कोलॉजी पे आपको सबसे ज़्यादा फोकस करना है क्योंकि 50 क्वेश्चन ये दोनों सिर्फ सिर्फ ऑन्कोलॉजी से ही 50 क्वेश्चन पूछे जाएंगे। है भी क्या ये Chittaranjan national cancer institute, cancer का इंस्टीट्यूट है तो कैंसर के बारे में आपको पता तो होना ही चाहिए, तभी तो आप वहाँ पे Staff Nurse बन पाओगे। तो दोस्तों ये थी इन्फॉर्मेशन, अगर आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर देना और शेयर अपने दोस्तों के साथ ज़रूर कर देना। और अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और बेल आइकन बटन को भी दबा देना ताकि आपको आने वाली हर एक लेटेस्ट वीडियोज़ की अपडेट जल्द से जल्दी मिलती रहे। फिर मिलेंगे दोस्तों, तब तक आप हमारे साथ बने रहिएगा, घर पर रहिएगा, पढ़ते रहिएगा और सुरक्षित रहिएगा। Thank you so very much.